हेलो प्यारे बच्चों, lakshman classes में आपका स्वागत है। हम लोग देख रहे हैं 12th class की रसायन विज्ञान का unsolved paper set first सन दो हज़ार तेईस तीन सौ सैंतालीस सी ए। ठीक है, तो इस अनसॉल्व्ड के सभी क्वेश्चन आप फटाफट पहले देख लीजिए, उसके बाद इनके हम आंसर देखेंगे। और आंसर मैंने एक नोट्स पे लिख रखे हैं, वो पूरा नोट्स आपको अभी मिल जाएगा देखने के लिए। ठीक है, समझाएंगे भी। और ख़ास बात यह है कि इसके मैंने तीन चार क्वेश्चन सॉल्व करा दिए थे पिछले लेक्चर में, उससे आगे का हम आज सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो ये हमारा था क्वेश्चन पेपर। अब हम देखेंगे इसके आंसर शीट। तो ये मैंने सारे आंसर लिख रखे हैं, देख लीजिए आंसर फटाफट इसके। ये आंसर मैं पिछले लेक्चर में सारे समझा भी चुका हूँ कैसे कैसे आए हैं। और आज हम देखने वाले हैं यहाँ पे चौथे क्वेश्चन से सॉल्व करेंगे, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन हम देख चुके हैं। ठीक है, ये सारा सोल्यूशन मैं पिछले लेक्चर में आपके लिए करा चुका हूँ, तो पिछला लेक्चर आप देख सकते हैं। चलो अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमें आज करना है जहाँ से भी। तो ये सारे क्वेश्चन हो चुके हैं और मुझे लगता है यहाँ से हम लोग ये सारे देख चुके हैं, सारे क्वेश्चन पिछले लेक्चर में, है ना, ये सारे क्वेश्चन हम देख चुके हैं। अब ये यहाँ से स्टार्ट होगा आज, चौथे का का से, है ना। इससे पहले मैं पिछले लेक्चर में करा चुका हूँ, देख लेना आप लोग। तो देखेंगे point one mole litre inverse K C L Willian से भरे हुए एक चालकता सेल का प्रतिरोधक दस सौ ओम है, सॉरी कितना है, सौ ओम है। Zero point zero two mole litre inverse K C L Willian की प्रतिरोधकता 500 ओम हो तो point zero two mole litre inverse K C L Willian की चालकता एवं मोलर चालकता परिकलित कीजिए। Point one mole litre inverse K C L Willian की चालकता जो है one point two nine siemens metre inverse दे रखी है। तो इसमें दो केस हैं, दो सांद्रता दे रखी है। पहली सांद्रता कितनी है बेटा, point one mole litre inverse है, और दूसरी के सी एल की सांद्रता कितनी है, पॉइंट जीरो टू है। तो सी वन इक्वल टू कितना हो गया, मतलब पहली सांद्रता कितनी होगी पॉइंट जीरो वन, और दूसरे का जो सी हो गया पॉइंट जीरो टू हो गई। ठीक है, अब जो पहले सी के साथ जो चीज़ दी है वो नोट कर लेते हैं हम। तो सी पॉइंट वन मोलरता के लिए आर की वैल्यू दी है, पॉइंट वन मोलरता के लिए आर की वैल्यू कितनी दी है, सौ ओम दी है। और point one mole litre inverse के लिए के सी एल की चालकता दी है, कप्पा की वैल्यू वो ये दी हुई है। ठीक है, समझ में आई बात। अब पॉइंट जीरो टू के लिए पॉइंट जीरो टू बिलियन की प्रतिरोधकता जो दी है वो ये दिया हुआ है, इसके प्रतिरोधकता पाँच सौ दिया हुआ है, और इसमें हमें कप्पा की वैल्यू ज्ञात करनी है। देखिए लिखा है point zero two mole litre inverse K C L Willian की चालकता मोलर चालकता याद कीजिए। तो इसकी हमें चालकता याद करनी है, कप्पा की वैल्यू याद करनी है और मोलर चालकता की वैल्यू याद करनी है। मुझे लगता है क्वेश्चन आपको समझ में आ रहा हो क्या करना है हम लोगों के लिए। तो सबसे पहले हम मोलर चालकता याद करने के लिए हम सेल स्थिरांक जी स्टार याद कर लेते हैं। ठीक है, तो हम जानते हैं जी स्टार इक्वल टू क्या होता है, के आर होता है। तो की की वैल्यू हमने ये लगा दी, कप्पा की वैल्यू लगा दी है और यहाँ पे ओम की वैल्यू लगा दी। तो ये हम इसको सॉल्व करते हैं तो हमारा आंसर आ जाता है जी स्टार इक्वल टू एक सौ उनतीस मोल मीटर इनवर्स। ठीक है, तो हमें जी स्टार की वैल्यू पता लग गई और हम जानते हैं विदाउट that हम जानते हैं कप्पा इक्वल टू होता है क्या है, जी स्टार अपॉन are.
तो जी स्टार की वैल्यू अभी हमने निकाली थी, कितनी आई थी बेटा, एक सौ उनतीस मोल इनवर्स मीटर इनवर्स आई थी, तो एक सौ उनतीस और आर की वैल्यू हमें कितनी पता है, पाँच सौ होती है, हमने कैलकुलेशन किया तो इतना हमारा आंसर आ चुका है। तो इसको हम लिख सकते हैं, देखो यहाँ पे है ये मीटर इनवर्स और ऊपर जाके हो जाएगा ओम इनवर्स, तो ओम इनवर्स मीटर इनवर्स, ठीक है। और जो ओम इनवर्स जो होता है, ठीक है ना, ओम इनवर्स बराबर हम लिख सकते हैं सीमेंस, ठीक है, तो हो जाएगा सीमेंस और मीटर इनवर्स, है ना, ये भी इसका मात्रक हो जाएगा। तो देखो लिखा है सीमेंस मीटर इनवर्स। तो अब हम क्या काम करते हैं, ध्यान रखेंगे, कभी भी चालकता का मान सीमेंस मीटर इनवर्स में दिया हो, है ना, और सांद्रता का मान मोल मीटर इनवर्स में, मोल मीटर की घात माइनस थ्री में दी हो या मोल लीटर इनवर्स में दी हो, तब हम ये वाला फॉर्मूला यूज करते हैं, लैम्डा एम इक्वल टू के गुणे एक हज़ार अपॉन सी। तो यहाँ पर हम क्या काम करेंगे, बड़ी समझने लायक बातें हैं यहाँ पे, बहुत ही ज़्यादा डीप समझने लायक बेटा बातें हैं, ध्यान समझेंगे। यहाँ पे हमने क्या काम किया, यहाँ पे हमने के की वैल्यू रख दी, के की वैल्यू जो आई थी हमने वो रख दी, देखो ये रखी है और उसका मात्रक लिख दिया सामने, के मतलब कप्पा की वैल्यू रख दी, ठीक है, और हमने इसकी भी वैल्यू रख दी। अब देखो इसका जो मात्रक है, देखो सीमेंस, तो सीमेंस ये रहा, मीटर इनवर्स तो मीटर इनवर्स ये रहा, मोल का ऊपर जाकर माइनस हो जाएगा तो मोल इनवर्स हो गया, लीटर का लीटर हो जाएगा। बात समझ में आई है। उसके बाद हमने क्या काम किया, इसकी कैलकुलेशन की, ये आंसर आ गया और इसको हम सॉल्व करते हैं, आगे देखते हैं ध्यान से। तो यहाँ पर जो उत्तर है इसका ये आंसर आ रहा है, आ, मोलर सांद्रता बराबर आ रहा है, ये आंसर आ रहा है siemens metre square mole inverse, ठीक है। बट unsolved paper तो एक लीटर बराबर होता है मीटर क्यूब होता है, समझ मिली, तो यहाँ पर ये आ जाएगा। Unsolved paper में ये वाला आंसर दिया हुआ है, तो ये वाला आंसर थोड़ा सा गलत दिया हुआ है, माइनस टू नहीं होता है, ये वाला आंसर सही है हमारा वाला, ठीक है। तो आप इसको ऐसे कर सकते हैं। अच्छा अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी दीजिए। तो Protein की द्वितीयक स्ट्रक्चर पर हमें स्ट्रक्चर, द्वितीयक स्ट्रक्चर की बनाना है संरचना। तो देखो सेकेंडरी स्ट्रक्चर होती है Protein की, टू टाइप्स की होती है, कौन कौन सी है, अल्फा हेलिक्स स्ट्रक्चर होती है और बीटा सीट स्ट्रक्चर होती है, ठीक है ना। तो देखो अल्फा जो हेलिक्स स्ट्रक्चर होती है, अल्फा हेलिक्स जो होती है वो इस तरीके की होती है। देखो पॉलीपेप्टाइड की जो चैन होती है वो इस टाइप से होती है, अल्फा हेलिक्स, ये ये अल्फा हेलिक्स कहलाती है, अथवा ये भी लिख सकते हो, ये भी अल्फा हेलिक्स है, ठीक है। अल्फा हेलिक्स का मतलब वो है अल्फा कुंडली आकार, ठीक है। तो एक तो स्ट्रक्चर ये होगी बेटा, ये कहलाती है आपकी आ, अल्फा हेलिक्स स्ट्रक्चर, ठीक है। दूसरी होती है बीटा सीट स्ट्रक्चर, तो ये आप नोट कर लेंगे, है ना। तो ये देखो ये बना दी है, साइड से ये बनाई हुई है। और बीटा सीट स्ट्रक्चर कैसी होती है बेटा, बीटा सीट स्ट्रक्चर ये आपकी बनी हुई है इस तरीके से बीटा सीट स्ट्रक्चर होती है। तो मुझे लगता है शायद आपको समझ में आ गया होगा बीटा सीट स्ट्रक्चर कैसे बनती है Protein की, है ना। तो अब अगले बढ़ते हैं। देखो अब बात ये आती है कि पेप्टाइड आबंध क्या होते हैं, Peptide bond क्या होते हैं, है ना। तो सुनेंगे Peptide bond होते क्या हैं, तो मैं समझाने का प्रयास करता हूँ आपके लिए Peptide bond क्या होते हैं। तो समझेंगे, थोड़ा सा मैं समझा देता हूँ आप लोगों के लिए, वैसे आपको आता तो होगा ये सब चीज़ें। ये देखो हमारे पास एक एमिनो एसिड है बेटा, ये N N H two C H और आर, यहाँ पे सी डबल बॉन्ड ओ और ओ एच, ये क्या का फार्मूला है, एमिनो एसिड का फार्मूला है।
हम एक दूसरा एमिनो एसिड एक और लिख लेते हैं हम लोग, ठीक है, प्लस दूसरा अमीनो एसिड लिख देखिए, हम यहाँ लिख देते हैं एच एन एच और यहाँ लिखते हैं सी एच और यहाँ पर आर, यहाँ पे ओ, यहाँ पे ओ एच, ठीक है। तो यहाँ से क्या है, यहाँ से आप देखेंगे कि यहाँ से वाटर मॉलिक्यूल अगर निकाल दें, इसका ये वाटर मॉलिक्यूल निकाल दें अगर, ठीक है, यहाँ से पानी को निकाल देते हैं तो बचता क्या है, तो ध्यान समझेंगे। देखो यहाँ बचता है N H two C H, यहाँ पे नीचे R C double bond O, ठीक है, ये चीज़ बचती है। उसके बाद क्या बचता है, उसके बाद देखो, उसके बाद बचता है यहाँ पर एन, ठीक है, H C H R O H, ये बचता है, ठीक है। तो ध्यान समझेंगे, एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूँ आप लोगों के लिए मैं। देखो क्या समझाने जा रहा हूँ, बोर्ड देखेंगे ध्यान से, बोर्ड पे मतलब स्क्रीन पे। तो यहाँ पर इतना और इतना पार्ट जो है ये कहलाता है Peptide bond. क्या कहलाता है बेटा, ये Peptide bond कहलाता है, ठीक है। तो कुल मिला के बात यह है, जब ये अमीनो एसिड आपस में मिलते हैं तब Peptide bond का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो ये लिखा है हमने, देखो लिखा है, जब दो अमीनो या दो से अधिक अमीनो एसिड आपस में मिलते हैं तब Peptide bond का निर्माण होता है, ठीक है। और होता क्या है, एक अमीनो एसिड का OH ग्रुप और दूसरे अमीनो एसिड का NH2 group आपस में मिल करके वाटर मॉलिक्यूल निकाल देते हैं और Peptide bond का फॉर्मेशन करते हैं, जो कि यहाँ स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है और चित्र भी बना हुआ है। देखो ये बिल्कुल देखो जो समझाया था हमने वही चीज़ है यहाँ पर। देखो यहाँ से क्या है, ये अमीनो, ये कार्बोक्सिलिक ग्रुप है और इसका अमीनो ग्रुप है, यहाँ पे एच ओ एच मिला है, यहाँ वाटर मॉलिक्यूल निकला है और यहाँ Peptide bond का देखो ये फॉर्मेशन हुआ है, ये चित्र में दिखाया गया है, ठीक है। तो ये लिखा हुआ है देखो, जब एक, ये लिखा है जब एक अमीनो एसिड, ठीक है, देखो ये लिखा हुआ, पढ़ लें आप, जब एक अमीनो एसिड और एक कार्बोक्सिलिक ग्रुप आपस में एक दूसरे से क्रिया करते हैं तो क्या बनता है, जल का अणु निकल जाता है और Peptide bond का फॉर्मेशन होता है। तो ये चीज़ है Peptide bond, ये ये आपको दिख रहा है, ये Peptide bond है, इतना ये ये Peptide bond है, ठीक है, ये वाला। चलो आगे हम लोग देखते हैं, आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो देखो यहाँ से Peptide bond का ये फॉर्मेशन हो चुका है, क्लियर। चलो अगले बढ़ते हैं हम लोग, मोनोसैकेराइड क्या होता है, मोनोसैकेराइड पर टिप्पणी लिखिए। तो वे कार्बोहाइड्रेट जिनका जल अपघटन जिनका जल अपघटन नहीं हो पाता है मोनोसैकेराइड कहलाते हैं। और स्वाद में ये कैसे होते हैं, ये मीठे होते हैं, ठीक है ना। तो उदाहरण क्या है इनके, ग्लूकोज, फ्रक्टोज, मैरोज, लैक्टोज, ये सब क्या है, मोनोसैकेराइड के एग्जाम्पल हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित का कारण बताइए कि क्या कारण है। Aniline फ्रीडल क्रॉफ्ट अभिक्रिया प्रदर्शित नहीं करता, इससे हमें कारण बताना है, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है ये कि Aniline फ्रीडल क्रॉफ्ट अभिक्रिया प्रदर्शित नहीं करता है, ऐसा क्यों। तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि फ्रीडल क्रॉफ्ट अभिक्रिया होती क्या है, हम इस पर चर्चा कर लेते हैं, उसके बाद अगले की बात करेंगे कि फ्रीडल क्रॉफ्ट अभिक्रिया कहते किसे हैं, ठीक है ना। तो देखते हैं फ्रीडल क्रॉफ्ट अभिक्रिया किसे कहते हैं, उसके बाद देखेंगे कि एनिलीन क्यों प्रदर्शित नहीं करता है। तो फ्रीडल क्रॉफ्ट अभिक्रिया क्या होती है, देखो ध्यान समझेंगे। जैसे कोई एरोमेटिक कंपाउंड है, सपोज that benzene है, ये बेंजीन जब क्लोरोफॉर्म से अभिक्रिया करता है, ठीक है ना, बेंजीन जब क्लोरोफॉर्म से अभिक्रिया करता है निर्जल A L C L three की उपस्थिति में तो टालुइन प्राप्त होती है और यहाँ पे एच सी एल बनता है। कैसे बनता है ये ध्यान समझेंगे, बनता कैसे है। यहाँ पे ये जो क्लोरीन होता है, देखो मैं इसको समझा देता हूँ, थोड़ा समझने का प्रयास करेंगे आप लोग, ध्यान समझें बेटा। इसको हम लिख सकते हैं बेंजीन के लिए C six H five H, C six H five H plus, plus C H three C L, ठीक है, arrow A L C L three. अब यहाँ पे क्या है कि जो हाइड जो क्लोरीन है, क्लोरीन हाइड्रोजन को विस्थापित करता है और हमें प्राप्त हो जाता है C six H five, C six H five, ठीक है, और सी एच थ्री बचा हुआ सी एच थ्री और प्लस एच सी एल, क्योंकि एक तो एच ये और एक ये, तो ये हो जाएगा एच सी एल। ये क्रिया, ये क्रिया कहलाती है आपकी फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया। क्या कहलाती है बेटा? फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया। तो ऐसे ही नीचे वाली रिएक्शन है, देखो ये वाली भी समझ सकते हो आप, ऐसे भी करा सकते हैं, ये भी फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया है। ऊपर वाले तरीके से कराओगे C H C L three से अभिक्रिया कहलाओगे तो कहलाएगी एल्कलीकरण, और, और इसकी आप एसिटिल क्लोराइड से अभिक्रिया कराओगे तो ये कहलाएगी एस्टीकरण। तो ये होता है फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया। बात समझाई फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया क्या होती है? तो फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया क्या होती है मैंने आपको ये समझाया, लेकिन हमारा टॉपिक क्या है? हमारा टॉपिक ये है कि एनिलीन फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया शो नहीं करता। तो फिलहाल ये है, यहाँ पे ये फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रियाएं हैं, ये नोट करके आप लिख लेंगे, ठीक है, समझने के लिए अपने। अब हम बताते हैं कि जो एनिलीन है वो फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया क्यों प्रदर्शित नहीं करता, ठीक है ना। तो आप समझेंगे एनिलीन फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया प्रदर्शित क्यों नहीं करता है, तो उसका रीजन समझिए क्या है। देखो जैसे आपको पता है ये हमारा है प्यारा सा क्यूट सा एनिलीन, ठीक है ना। ये क्या है, हम एनिलीन का स्ट्रक्चर बना रहे हैं आप लोगों के सामने। ये है एनिलीन का स्ट्रक्चर, यहाँ पे दो लोन पेयर होते हैं ये इस तरीके से, समझ में आ रही है बात। ये दो लोन पेयर होते हैं। अब इसकी क्रिया हम करा रहे हैं A L C L three की प्रेजेंट में C H C L three से, क्योंकि फ्रीडल क्राफ्ट क्रिया करानी है हम लोगों के लिए, ठीक है। अब देखते हैं होता है क्या, बड़ा इंटरेस्टिंग है, ध्यान समझेंगे। अब होता है क्या, देखो आपको पता है कि जो एल्युमिनियम है, जो क्या है बेटा, ये एल्युमिनियम है, A L C L three होता है, एल्युमिनियम का फॉर्मूला एल्युमिनियम है। ये एल्युमिनियम जो होता है इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी रहती है। कैसे, देखो ए एल और एक सी एल ये लगा है, एक सी एल ये लगा है, एक सी एल ये लगा है, तो कुल मिला के इसके पास एल्युमिनियम पास इलेक्ट्रॉनिक कमी रहती है। छः इलेक्ट्रॉनों की, छः इलेक्ट्रॉन टोटल होते हैं, इसके पास कितने होते हैं बेटा, छः इलेक्ट्रॉन टोटल होते हैं, दो इलेक्ट्रॉनों की कमी रहती है। तो ये इलेक्ट्रॉन चाहता है, और आप इलेवेंथ क्लास में पढ़े होंगे जो इलेक्ट्रॉन चाहते हैं वो इलेक्ट्रॉन, वो क्या कहलाते हैं, वो इलेक्ट्रॉनों के एक्सेप्टर होते हैं, ठीक है। मैं एक बार फिर समझाने का प्रयास करता हूँ। देखो ये है हमारा एनिलीन का फॉर्मूला, ये एनिलीन का फॉर्मूला है, इसके ऊपर ये लोन पेयर है, ठीक है, दो लोन पेयर बनते हैं इसके ऊपर।
ये लोन पेयर है और हमारे पास है A L C L three और ये लोन पेयर क्या होते हैं, ये एल्युमिनियम के पास जाते हैं, एल्युमिनियम को मिल जाते हैं। तो इस प्रकार जो रिएक्शन होती है उसमें क्या होता है, इसके जब लोन पेयर जा रहे हैं तो ये डोनर हो गया, ये क्या हो गया बेटा, डोनर हो गया, और ये कौन हो गया, एक्सेप्टर हो गया, एक्सेप्टर। आप इलेवेंथ क्लास में पढ़े होंगे लुईस एसिड की परिभाषा, acceptor is called Lewis acid. तो ये क्या हो गया, लुईस एसिड हो गया, और ये क्या हो गया, लुईस बेस हो गया, ये लुईस बेस हो गया। अब एसिड और बेस मिलते हैं तो क्या बनता है, साल्ट का फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ पे एक साल्ट बन जाएगा इस तरीके से, यहाँ पे एक साल्ट का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो देखेंगे साल्ट, साल्ट क्या हो जाएगा बेटा, यहाँ हो जाएगा एन एच टू, यहाँ पे प्लस चार्ज आ जाएगा क्योंकि इसके आ, इसके इलेक्ट्रॉन गए हैं, और बन जाएगा A L C L three, और जो एल्युमिनियम है इस पर क्या आ जाएगा, माइनस का चार्ज आएगा, तो एक साल्ट का फॉर्मेशन हो जाएगा। और यहाँ पर जो हाइड्रोजन का विस्थापन हो रहा था वो नहीं हो पाएगा। जैसे पहले क्या हो रहा था, पहले जो सी, पहले C H C L three है जो है यहाँ पे, ये यहाँ पे पहले सॉरी पहले यहाँ पर जो था क्या था बेटा, देखो सी एच सी एल था, C H three C L, तो पहले क्लोरीन क्या था, क्लोरीन विस्थापन कर रहा था हाइड्रोजन, लेकिन ये वो चीज़ नहीं हो पाएगी, तो इसलिए अभिक्रिया संभव नहीं है। तो इसी मैं लिख दिए पूरी, देखें समझने का प्रयास करें। देखो ये लिखा है, देखो ये एनिलीन का फॉर्मूला क्या है, एनिलीन का तो A L C L three से क्रिया करी है, तो इसके जो लोन पेयर के इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पे लोन पेयर दिखा देना है, लोन पेयर के जो इलेक्ट्रॉन है जो मैं दिखा रहा हूँ दिखा देना है, ऐसे करके ये ये इधर आ जाते हैं, तो ये क्या बन जाता है, ये लुईस एसिड बन जाता है और ये लुईस बेस बन जाता है, ठीक है। तो ये बन जाता है साल्ट। अगली रिएक्शन नहीं हो पाती, तो यहाँ लिखा है इसमें हाइड्रोजन का विस्थापन नहीं हो पाता है, इसमें हाइड्रोजन का विस्थापन नहीं होता है, इसीलिए यह है Aniline फ्रीडल क्रॉफ्ट अभिक्रिया प्रदर्शित नहीं करता है। ये इसका आंसर रहा। अगला हम देखेंगे, अगला है एथिल अमीन जल में विलय हैं जबकि एनिलीन नहीं, ऐसा क्यों? तो देखेंगे जो एथिल अमीन है, ये एथिल अमीन का फॉर्मूला फॉर्मेशन बेटा फॉर्मूला है एथिल अमीन का। तो जो एथिल अमीन होता है ये क्या काम करता है, जिसको ये एथिल अमीन है, ये मान लीजिए ये ये एथिल अमीन को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ये एथिल अमीन है, ये वाटर है, तो एथिल अमीन वाटर के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर लेता है, इसलिए जल में विलय है, जबकि एनिलीन वाटर में के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं कर पाता, इसलिए जल में नहीं घुलता। देखो एथिल अमीन जल में विलय है क्योंकि यह जल के अणुओं के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर लेता है, तो ये दिखाया है चित्र द्वारा, जबकि एनिलीन जल में नहीं घुलता क्योंकि इसका अणुभार बहुत अधिक होने के कारण ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं कर पाता है। तो मुझे लगता है ये आपको क्लियर हो चुका होगा, ठीक है। अब हम पांचवा जो क्वेश्चन देखें तो मुझे लगता है वीडियो शायद बड़ी हो जाएगी, तो पाँच में से हम अगला लेक्चर में देखेंगे क्वेश्चन ये, ठीक है। तो वीडियो आपको कैसे लगी जो बताइएगा, अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, लाइक पर ऐसा कमेंट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।